तो भई कैसे हो आप लोगों मीद करता हूँ यार आप से भी लोग बढ़िया होगे तो दोस्तों आप लोगों ने नोटिस किया ही होगा अगर आप लोगों कोई भी जानवर अगर काटता है और आप लोग डॉक्टर के पास जाते हो तो आप लोगों को रैबीज का इंजेक् अगर आप लोगों ने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो साथ साथ पहला इकन बेटर को प्रेस कर लो ताकि मैं जैसे वीडियो डालू नोटिफिकेशन मिले आप लोगों सबसे पहले तो जैदा पकेती ना करते होगे करते हैं शुरू हेलो वाटसब गाइस मैं नाम है रिकी और आप देख रहे हो माइंड गेम चैनल तो शुरू करें चलो भई दोस्तों आप लोगोंने लाइफ में नोटिस किया होगा कि जब भी आप लोगों कोई भी जानवर कुटा, बिली, चूहा, सुवर कोई भी काटता होगा तो आप लोग डॉक्टर के पास जाते होगे बिमारी आती है तो ऐसी कंडिशन में होता है कि हमारी बॉडी में जो भी सेल्स लगे रहते हैं वो भी सुरक्षय तर्णत्र से जुड़े हुए वो सीधा जाकर बिमारी से लड़ना शुरू कर देते हैं बट यहां पर होती क्या बात है कि उन सेल्स को पता नहीं रहता कि व पिर अपनी ग्रोथ हमारी बॉडी में करना शुरू कर देता है अब ऐसी कंडिशन में होता है कि हमारी बॉडी धीरे धीरे हारने लगती है हमारी सेल्स हारने लगते हैं और हमारी बॉडी के अंदर जो भी वाइरस होता है वो अपने आपको इतना जारा ग्रो कर लेता है कि हमारी जान पर बनाती है तो अब ऐसी condition में हमारी body का immune system बहुत ही बुरी तरीके से हारने लगता है तो यहाँ पर doctors वो करते क्या है कि जब भी हमें inject करते हैं rabies का injection देते हैं तो उसमें rabies का ही virus हमारी body में inject किया जाता है बट दोस्तों वहाँ पर फर्क सिर्थ इतना होता है कि rabies के वहाँ पर जो dead virus होते हैं वो हमारी body में inject किये जाते हैं ताकि होता कि हमारी body के जो भी immune system से जुड़े हुए cells होते हैं या फिर रक्षा तरंस से जुड़े हुए जो भी cells होते हैं आते हैं और उन चीज़ों से लड़ना शुरू करते हैं अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह रहती है कि जो भी dead virus होते हैं rabies के वो अपने आपको develop हमारी body में नहीं कर पाते तो ऐसी condition में रहता क्या है कि हमारी body के जो structure cells होते हैं उनके पास में बहुत ही अच्छा मौका रहता है उनसे लड़ने का यानि उनके खिलाफ में एक plan तयार करने का कि यह cells आखिर किस तरीके से इसको हम लोग body से destroy करके इन्हें खतम कर दे एक दम से तो वो लोग उस चीज से लड़ने के बाद में उन लोगों पास में experience आ जाता है उसके बाद में फिर हमें कुटा काटे, बिली काटे, चाहे सूर काटे हम लोगों कोई भी फरक नहीं पढ़ता क्योंकि हमारी body खुद बाखुद इतना ज्यादा strong हो जाती है या फिर उसके पास में ऐसी planning आ जाती है जिसकी वज़े से उसे ये पता रहता है कि ये virus अगर हमारी body में enter करता है तो इससे आखिर कि हमें किस तरीके से लड़ना है उसके पास में एक advance plan होता है जिसके ज़रिये वो उसे बहुत ही असानी के साथ में हरा देता है दोस्तो इसका उधार इस तरीके से लेते है जैसे कि कोई swimming करने वाला है तेरना उसे आता है बट अगर समुंदर की लहरों में वो first time जाता है तो उसे uncomfortable सब feel होता है बट जिसका बचपना अगर समुंदर की लहरों में ही बीता हो उसे लड़ने का, उनका सामना करने का और सबसे बड़ी चीज उन लोगों पास में एक planning अवलेबल हो जाती है कि इन वाइरस को किस तरीके से जट से खतम करना है जिसके वज़े से वो लोग बड़ी असानी के साथ में हमारी बॉडी से इस चीज़ का सफाय कर देते हैं और उनके पास prepared plan तयार रहता है तो जब भी हमें life में कभी भी कोई भी रहबीस से जुड़ा हुआ चाहे जिन्दा वाइरस कोई भी हमारी बॉडी में आ जाए करता है और अगर आप लोग यह जानना चाहते हो कि रहबीस के इंजेक्शन की खोज किसने की या फिर क्या कुछ इसकी कहानी है तो कमेंट बोक्स में कमेंट कर देना मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दूँगा जिसमें आप लोग जान पाओगे के रहबीस के इंजेक्शन की खोज आखिर किस नहीं की और किस तरीके से इसका डेवलप हुआ तो दोस्तो मीद गरता हूँ यह वीडियो आप लोगो पसंद आई होगी पसंद आई है तो या ठोको लाइक क्योंकि लाइक तो बनता ही है और मैं चैनल पर भूले बढ़के आयो तो चैनल को ओर दो सब्सक्राइब साथी साथ बैल आइकन बठ्टू को प्रेस कर दो ताकि पनाद को भूले इन बोड़के शफ़के, भाईके।